जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। laal singh chaddha को लेकर जो नेगेटिविटी इस समय सामने आ रही है उसको लेकर आमिर खान का रिएक्शन अब वाकई में काफ़ी ज़्यादा भयावह रूप लेता जा रहा है। मतलब अब वो जिस तरीके से दर्शकों से अपील कर रहे हैं मूवी को देखने को लेकर, वो किसी गिड़गिड़ाने से कम नहीं है। मतलब वो बोल रहे हैं कि मैं अड़तालीस घंटे से सोया नहीं हूँ, प्लीज़ मेरी मूवी देखिए, और मैं ऐसा वैसा कई तरह की बातें चल रही हैं। दरअसल इन सभी चीज़ों के पीछे एक बड़ा कारण ये भी है कि जो मूवी एनालिटिक्स बताने वाले तरण आदर्श हैं, जो कि इस फील्ड में काफ़ी जाना पहचाना नाम है, उन्होंने इस मूवी को लेकर बड़ा खुलासा ये किया है कि जो एडवांस बुकिंग को लेकर इसका एक बज़ बनाया जा रहा है कि भाई मूवी ने फलां इतनी बुकिंग कर ली, यहाँ यहाँ इतनी बुकिंग कर ली, उन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये जो बज़ है सिर्फ बनाया जा रहा है। अगर आप रियलिटी में जाकर अपने मोबाइल्स में ही चेक करेंगे कि कहाँ पर कितनी बुकिंग चल रही तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह की एडवांस बुकिंग आपके खुद के शहर में। मतलब उन्होंने क्लियर कट इस बारे में बात कही। लेकिन आमिर खान का रिएक्शन जो इस समय से निकल कर सामने आया है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है वो वीडियो, और उस वीडियो में वो बाकायदा माफ़ी मांगते हुए दिखाई दे रहा है। मतलब अब इस वीडियो में उन्होंने ज़्यादा कुछ तो नहीं कहा है, लेकिन हाँ सीधे तौर पर इन्होंने अपनी मूवी को देखने के लिए जो भी बन पड़ रहा है वो सब करने के लिए तैयार बैठे इसमें दिखाई दे रहा है। ज़रा और जान लेते हैं क्या कुछ कहा है इन्होंने इस वीडियो। laal singh chaddha की रिलीज़ की डेट जैसे जैसे नज़दीक आ रही है, आमिर खान वैसे वैसे टेंशन में डूबते जा रहे हैं। अपनी तरफ से वो इसके प्रमोशन में कोई कसर छोड़ नहीं रहे, मगर सोशल मीडिया पर उनके फिल्म के बहिष्कार की मांग लगातार बनी हुई है और यही सब वजह है कि आमिर इस समय काफ़ी परेशान है और अड़तालीस घंटों से सो भी नहीं पाए। आमिर खान ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं इस समय बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ, अड़तालीस घंटे हो चुके हैं, मैं सोया नहीं हूँ, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच में नहीं सोया हूँ। मेरे दिमाग की गति तेज़ है, इसलिए मैं किताबें पढ़ता हूँ या फिर ऑनलाइन शतरंज खेलता हूँ। मैं अब ग्यारह अगस्त के बाद ही सो पाऊँगा। आमिर ने मीडिया को बताया कि इन दिनों उनके और उनके डायरेक्टर अद्वैत की नींदें उड़ी हुई हैं, इसलिए ग्यारह अगस्त के बाद वे और अद्वैत आराम से शांति से सोएंगे और जब उठेंगे तो लोग उन्हें बताएंगे कि फिल्म कैसी है। आमिर खान ने अपनी फिल्म के बॉयकॉट के लिए की जाने वाली मांग पर रिएक्शन देते हुए कहा कि अगर मैंने किसी का दिल दुखाया है किसी चीज़ से तो मैं उसको मैंने दुखी किया है तो उसके लिए मैं भी दुखी हूँ और मैं किसी का दिल नहीं दुखाना चाहता, बल्कि अगर, अगर किसी को फिल्म नहीं देखनी है तो मैं उसकी इस बात की इज्जत करूँगा, क्या कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी फिल्म को देखें। हमने बहुत मेहनत से फिल्म बनाई। मतलब आमिर खान ने सब बातें कही हैं, सब चीज़ें उठी हैं, लेकिन जो बहिष्कार की मांग उठ रही है वो बेसिकली क्यों उठ रही है, किन कारणों से उठ रही है, इनका पता लगाना मुझे नहीं लगता कि आमिर खान के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और अगर वो इन प्रॉब्लम्स को जिस कारण से बहिष्कार की मांग उठ रही है उन प्रॉब्लम्स को डायरेक्टली एड्रेस करेंगे, चाहे वो पीके वाला मुद्दा हो या फिर उनका मोदी जी को लेकर दिया गया बयान हो या फिर इंटॉलरेंस वाला बयान हो, इनको अगर वो डायरेक्टली एड्रेस करेंगे तो शायद चीज़ें और भी ज़्यादा आसानी से यहाँ पर सॉर्ट आउट हो सकती हैं। लेकिन बात वही है कि वो ऐसा कुछ करना चाह नहीं रहे हैं या फिर कर नहीं रहे हैं या फिर और भी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो सकता है भड़क जाए अगर वो ऐसा करें तो। इसीलिए ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर उनके लिए काफ़ी बड़ी परेशानी का सबब बनती जा रही है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं कि ये मूवी की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी और क्या आमिर की ये जो पूरी एक रिक्वेस्ट हैं काम आएंगी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।